दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे meme coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स, एंट्री पॉइंट्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.038 पर ट्रेड कर रहा है। अभी इस कॉइन में एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, जहां पर 48 वाला नया हाई इस कॉइन ने बनाया है और हमने जो प्रीवियसली लेवल्स आपको शेयर किए थे एज इट इज इस कॉइन ने मूव करके टारगेट हिट किए हैं। अभी इस कॉइन की प्राइस कहाँ तक जा सकती है, कितना ड्रॉप ले सकती है और जिन्होंने एंट्री नहीं ली है वो किस लेवल पर बाई कर सकते हैं और वापस से इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बना रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, crypto queries, updated level, signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 0.038 पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। कल से अभी तक इसकी प्राइस में 20% का डंप देखने को मिला, जहां पर 2-3 दिन से लगातार ये कॉइन मूव कर रहा था और रिसेंट वाले अपने लेवल से 0.016 या फिर 0.020 वाले लेवल से इस कॉइन ने 140% से ज़्यादा का मूव लिया। एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट इसकी प्राइस में देखने को मिला। वन मंथ के अंदर इस कॉइन ने बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया और यहाँ पर 48 वाला नया हाई इस कॉइन ने बनाया, जो कि लिस्टिंग प्राइस के बाद का अभी तक का ऑल टाइम हाई है, क्योंकि जो लिस्टिंग कैंडल रहती है उसमें अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिलता है, लेकिन वो हम ऑल टाइम हाई नहीं मान सकते। और उसके बाद जो इसने 47 वाला लेवल ट्राई किया था प्रीवियसली, उस लेवल को क्रॉस करके और 48 वाले लेवल को टेस्ट किया, लेकिन अभी बीटीसी में थोड़ी सी फ्लक्चुएशन देखने को मिल रही है और उस फ्लक्चुएशन में ये वाली जो कैंडल है, अगर हम 15 मिनट में ओपन करें तो ये वाली जो कैंडल है, इसी कैंडल में बीटीसी भी ड्रॉप हो रहा है 62,000 वाले लेवल से, लेकिन बीटीसी में उतना ड्रॉप नहीं है। और मैंने हर बार आपको बताया है कि बीटीसी भले ही कितना ही ब्रेकआउट ले, लेकिन अगर बीटीसी किसी लेवल से रिजेक्ट होता है, बीटीसी में अगर ड्रॉप देखने को मिलता है तो अल्ट्स जो है वो डंप करेंगे और बीटीसी 2% ड्रॉप होगा, अल्ट्स जो है वो 8 से 10% ड्रॉप होंगे। और ये कॉइन अगर इसने अभी जो रिसेंटली 48 वाला लेवल ट्राई किया था वहाँ से थोड़ा करेक्शन देखने को मिल रहा था और इस लेवल से अभी ये बहुत ज़्यादा टूटा है। मतलब अगर हम 48 वाले लेवल से कंपैरिजन करें 34 वाले लेवल तक का, तो 30% तक का ड्रॉप इसकी प्राइस में कल से अभी तक देखने को मिल चुका है, जो 34 वाला लेवल टेस्ट किया। यहाँ पर डेली में अगर बात करें तो डेली में इस लेवल, इस कॉइन को फोर ज़ीरो वाला जो लेवल है वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था, जिसको इसने कल वाली कैंडल में क्रॉस किया है और आज जो कैंडल क्लोज हुई है वो फोर ज़ीरो से ऊपर देखने को मिली। लेकिन यहाँ से इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि आज भी ये कॉइन फोर ज़ीरो से ऊपर ही मेंटेन रहे और फोर ज़ीरो वाला जो लेवल है वो इसको फिर सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो आज की सिचुएशन जो है थोड़ी बहुत क्रिटिकल हो सकती है, क्योंकि बिटकॉइन थोड़ा सा डंप कर रहा है, तो मतलब डंप नहीं कर रहा, थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो रहा है। तो इसलिए आपको जैसे आपको अगर ये लगे कि ये कॉइन्स जो है वो ड्रॉप हो रहे हैं और हमने एंट्री मिस कर दी, हम एंट्री ले लें, तो ये जल्दीबाजी नहीं करनी कि कॉइन वहाँ से मूव करके हिट करके यहाँ तक आ गया है तो यहाँ हम बाय कर लें। प्रॉपर लेवल पर आपको एंट्री लेनी है, टेक्निकल चीज़ें समझनी है। दूसरा, अगर हम ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो 4748 वाला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि मैंने पिछले वीडियो में आपको मेंशन भी किया था, क्योंकि ये वाला जो लेवल है 47 वाला लेवल, ये एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस लेवल भी है और टेक्निकली भी अगर बात करें तो 4748 वाला जो लेवल है वो टेक्निकली रेजिस्टेंस लेवल है और उस लेवल से रेजिस्टेंस फेस करने को मिला। और जो मैंने आपको क्विक टारगेट पिछले वीडियो में और शॉर्ट टर्म के टारगेट बताए थे, एज इट इज इस कॉइन ने हिट की है, प्रॉफिट आपने जनरेट किया होगा। क्विक टारगेट 365 और 385 बताए थे। शॉर्ट टर्म में मैंने 42 से लेके 45 वाला टारगेट बताया था, जिस लेवल को उसने ऑलरेडी हिट किया है। तो भाई पिछले वीडियो को जिन्होंने वॉच किया है उसके थ्रू प्रॉफिट जनरेट किया या किसी भी टाइप से हमारे वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल रहते हैं, थोड़ा सा अपना प्यार बनाए रखें, कमेंट करके ज़रूर बताया करें। अभी वीकली का भी सिनेरियो हम आपको बता देते हैं। वीकली में इस कॉइन को थ्री ज़ीरो वाला जो लेवल है वो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था, जिसको अभी क्रॉस किया है, और उसके बाद फोर ज़ीरो वाला लेवल। तो अभी ये कॉइन फोर ज़ीरो से नीचे ट्रेड कर रहा है, लेकिन थ्री ज़ीरो से ऊपर है और कल वीकली क्लोजिंग होनी है सुबह। तो अगर फोर ज़ीरो से नीचे होती है तो फोर ज़ीरो वाला जो लेवल है वो एज इट इज़ इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा और थ्री ज़ीरो वाला आप सपोर्ट बन जाएगा। अब जिन्होंने पिछले वीडियो के थ्रू बाई, जिन्होंने पिछले वीडियो को वॉच किया और प्रॉफिट जनरेट किया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एग्जिट नहीं हुए हैं तो देखिए अभी ये थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट करके फोर ज़ीरो से लेके फोर टू तक ट्राई कर लेगा वापस से। और अगर यहाँ से बीटीसी वापस बाउंस बैक करके 62 से ऊपर जाता है तो सभी अल्ट्स जो है वो मूव कर जाएंगे। जैसे आपने चार दिन पाँच दिन पहले जो बीटीसी ने 64,000 वाला लेवल ट्राई किया था वहाँ से रिजेक्ट हुआ और बीटीसी वापस बाउंस बैक कर गया और अल्ट्स भी बाउंस बैक कर गए और जो पिछले लेवल से उनको ब्रेक किया। तो अगर बीटीसी यहाँ से वापस 62,000 से ऊपर चला जाता है तो ये कॉइन्स भी वापस 4245 वाले लेवल को ये कॉइन ट्राई करेगा, मतलब अल्ट्स भी जो अपने प्रीवियस लेवल है उनको वापस ट्राई करेंगे। तो यहाँ से आपका क्विक टारगेट 40 और 42 रहेगा, जहाँ पर आपको 60-40 के रेशियो में सेल करना है। और शॉर्ट टर्म वालों ने जिन्होंने सेल नहीं किया वो 45 का टारगेट रखेंगे। अब जिन्होंने एंट्री नहीं ली थी इस कॉइन में और एंट्री देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर 40 वाला जो डेली में रेजिस्टेंस सपोर्ट लेवल है वो अगर ये आज ये मेंटेन नहीं करता है तो फिर और भी हमें ड्रॉप देखने को मिलेगा। और जो ड्रॉप जो है वो थ्री थ्री से लेके थ्री ज़ीरो तक का हो सकता है, मतलब थ्री थ्री वाला ही लेवल अपना जो सपोर्ट लेवल उसको टेस्ट कर सकता है। ऑलरेडी थ्री फोर नाइन को उसने टेस्ट किया है। तो एंट्री की अगर हम बात करें तो वो आपके 0.032 वाले लेवल से पहले नहीं रहेगी। थ्री टू वाला लेवल जो है वहाँ पर आप एंट्री ले सकते हैं और उससे पहले आपकी कोई भी सेफ एंट्री नहीं है। वो आप बिल्कुल जल्दीबाजी करेंगे, ऊपर वाले लेवल पर स्टक हो जाएंगे, फिर रिकवरी का वेट करेंगे, तो इसका कोई मतलब नहीं है। अच्छे लेवल के लिए वेट करें और कॉइन्स अच्छे लेवल आपको देते हैं। हम आपको हर बार बताते हैं कि भले ही मार्केट कितना ही मूव कर जाए, हमें एक बार अच्छे पॉजिटिव मिल जाएगी मंथ के अंदर और हम आपको ऐसे ही लेवल शेयर करते हैं। तो थ्री टू वाला लेवल फर्स्ट लेवल रहेगा, सेकंड आपका थ्री जीरो या टू नाइन के राउंड के रहेगा, जो आपको दोनों लेवल्स पर सेवेंटी थर्टी के रेशो में बाई करना है। फिर यहाँ से वापस जब मूव करेगा तो भी ये फोर जीरो फोर टू को ट्राई करेगा, तो वहाँ से आपका जो क्विक टारगेट है वो फोर जीरो फोर टू वाले रहेंगे। शॉर्ट टर्म में आपका फोर फाइव का टारगेट रहेगा। और जिन्होंने प्रीवियसली इस कॉइन को बाई किया हुआ था, हमारे पास पिछले बहुत सारे कमेंट्स आए थे जब ये कॉइन इन लेवल्स पर था और डंप किया था, तो इस कॉइन को three zero, three five, four zero, four two ऐसे लेवल्स पर बाई किया था। तो आई होप आपने रिकवर किया होगा, सेल लिमिट लगा कर रखी होगी बाइंग प्राइस पर, जैसा मैंने आपको बताया भी था। और अगर रिकवर किया है, सेल लग, सेल लिमिट लगाई थी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमारे जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level, signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.